नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों बात करेंगे एक कहानी की और इस कहानी से हमको आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। बहुत ध्यान से कहानी को सुनिएगा। इस कहानी में कई राज छुपे हैं। ये है फोटो PRASHANT JAIN जी की, जिन्होंने क्विट कर दिया HDFC AMC को। वहाँ के CIO थे और ये खुद भी कई फंड्स को मैनेज करने वाले फंड मैनेजर थे। ये लगभग 1 लाख करोड़ रुपए डायरेक्टली और 4 लाख करोड़ रुपए इनडायरेक्टली मैनेज करवाया करते थे। अब इतने बड़े बंदे को क्विट करने की ज़रूरत क्यों पड़ी, उसने क्यों क्विट किया, हम यही कहानी समझेंगे। बस आपसे रिक्वेस्ट है, अगर स्टोरी कहीं से भी आपको ऐसी फील देती है कि ये आपके भी साथ घटित हुआ है तो वीडियो लाइक ज़रूर कर लेना। अब इस बंदे की कहानी मैं आपको बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में समझाऊंगा। मैंने इनके बारे में काफ़ी रिसर्च करी हुई है, पढ़ा हुआ है। क्यों पढ़ा था? क्योंकि इन्होंने जो कारनामा करके दिखाया था ना, वो बहुत काबिल तारीफ कारनामा था। क्या था वो कारनामा? आपको डॉट कॉम बबल के बारे में पता होगा, जिनको नहीं पता वो सर्च कर लेंगे। डॉट कॉम बबल का मतलब था कि जो इंटरनेट बेस्ड स्टॉक्स थे उनमें बहुत बड़ा बूम चल रहा था। उस वक्त इन्होंने उस स्टॉक में, उन स्टॉक्स में पार्टिसिपेट किया और जब ये डॉट कॉम बबल बर्स्ट हुआ उससे पहले इन्होंने एग्जिट किया था, ठीक है। और वहाँ से ये बहुत ही लाइमलाइट में आ गए, बहुत ही फेमस हो गए। इन्होंने जो जॉब करी थी, जो जॉब पकड़ी थी, उस कंपनी को एक नेक्स्ट कंपनी ने एक्वायर कर लिया। फिर उस कंपनी को HDFC AMC, अगर मुझे याद है तो ट्वेंटियथ सेंचुरी थी, जिसको एक्वायर किया था ज्यूरिक ने, और ज्यूरिक को एक्वायर कर लिया था HDFC AMC ने। इन्होंने अपनी जॉब चेंज नहीं की और ये सबसे बड़े लेवल पे, मतलब कि दुनिया भर में शायद लॉन्गेस्ट सर्विंग फंड मैनेजर में से कोई एक आते होंगे, तो मतलब ये टॉप 5 में तो आते होंगे, इतना मुझे पता है। आप जरा सा इसको सर्च कीजिएगा। लेकिन बहुत लंबे समय से ये सेम जगह पर विदाउट स्विचिंग जॉब ये काम कर रहे थे। अब यहाँ पर हमारे लिए समझने वाली बात कौन सी है, मैं आपको जो बता रहा था कि डॉट कॉम बबल से पहले इन्होंने एग्जिट कर लिया IT stock से, तो ये लाइमलाइट में आ गए। बहुत ही बेहतरीन इनके फंड्स ने परफॉर्मेंस करके दिखाई, बहुत पैसा इन्होंने अपने इन्वेस्टर्स का बनाया। उसके बाद भाई साहब 2008 में, 2007 2008 में जब इंफ्रास्ट्रक्चर वाले स्टॉक्स चल रहे थे ना, ये बंदा कमाल का उनमें पार्टिसिपेट कर रहा था, कमाल का पैसा उसमें छाप रहा था, अपने इन्वेस्टर्स को माला माल किए जा रहा था। मैं आपको बता दूं, सन 2010, 2012, 2013, 14 तक इनके फंड्स भाई साहब इतने बेहतरीन रिटर्न दे रहे थे उस वक्त कि ये बंदा सातवें आसमान पे चाहता तो हो सकता था। इन्वेस्टर्स एकदम बूम बूम कर रहे थे। HDFC AMC बहुत बड़े लाइमलाइट में आ गई थी, बहुत पैसा लगाया जा रहा था। HDFC AMC को लोग बहुत बड़ी प्रेफरेंस देने लगे थे इस बंदे के कारण, ठीक है। ये बंदा क्या किया था, 2008 की गिरावट से पहले इंफ्रा स्टॉक में बहुत पैसे बनाया और वहां पर भी बहुत ही सिग्निफिकेंट रूप में एग्जिट भी किया था, मतलब कि प्रॉफिट बुकिंग भी करी थी। अब वो भी इन्होंने लगभग लगभग प्रिडिक्ट किया था। उसके बाद नाम चलता रहा, रौला चलता रहा, धमाका होता रहा, HDFC AMC आगे बढ़ती रही, इनकी सैलरी बढ़ती रही होगी, बहुत कुछ होता रहा इनके फेवर में। और फिर कुछ ऑड टाइम्स भी आते हैं, हमारी भी लाइफ में आए हैं, आपकी भी लाइफ में आते होंगे। और फिर वहाँ पर कौन हार जाता है, कौन जीत जाता है, हमें यही देखना है। हमें हमेशा से सिखाया जाता है कि मार्केट को टाइम नहीं कोई कर सकता है, लेकिन इस बंदे ने वो करके दिखाया था जो मतलब 99% लोग शायद नहीं कर सकते थे। ठीक है, कुछ लोग ऐसे ज़रूर रहे होंगे जिन्होंने उसको प्रिडिक्ट भी किया होगा, टाइम भी किया होगा, सही चीज़ें उन्होंने करके दिखाई होंगी, लेकिन इनके पास बड़ा पैसा भी अवेलेबल था, ठीक है, बड़ी पोस्ट भी अवेलेबल थी, बड़ी कंपनी के साथ काम भी कर रहे थे। और जब कोई ऐसा बंदा कुछ कमाल करके दिखाता है तो वो फोकस में आ जाता है। और इन्होंने जो करके दिखाया था वो सच में काबिल तारीफ काम था। उसके बाद जीएसटी आती है, वहाँ पर इनके डिसीजंस कुछ इन्वेस्टमेंट को लेकर के गलत साबित हो जाते हैं। उसके बाद ये पीएसयू बैंक्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं जो कि बहुत ही ब्लंडर साबित होता है इनके लिए। इनके जो फंड्स होते हैं वो अंडर परफॉर्म करने लगते हैं अपने पीयर्स को। याद रखिए, ये वही फंड मैनेजर है जिसके फंड्स इतने भयंकर तरीके से आउट परफॉर्म किया करते थे कि सबका चार्ट ऐसे चलता रहता था और इनका चार्ट ऐसे जाता था। भाई साहब, ये वाली परफॉर्मेंस देने वाला बंदा जब ऐसे लेवल पे आता है ना, तो जिस कंपनी में वो काम करता रहता है वो कंपनी भी कुछ इधर उधर करने लगती है। देखो, मैं आपसे एक बहुत ही जेन्युइन सवाल पूछता हूं, बहुत ध्यान से इसका जवाब दीजिएगा कि आपको सबसे ज़्यादा कष्ट कौन देता है? जो आपके अपने होते हैं। पता है वो आपको कष्ट क्यों देते हैं? उनकी बातें आपको कष्टवर्धक क्यों लगती हैं? क्योंकि उन्हीं की बातें आपको बहुत ही मीठी लगा करती थी। बात समझ गए मैं क्या कहना चाहता हूँ? मैं ये कहना चाहता हूँ दोस्त कि जो आपको सुख देगा वही आपको दुख दे सकता है, कोई और आपको दुख नहीं दे सकता है। मैं मेंटल दुख की बात कर रहा हूँ और इनके साथ जो हुआ वो मैं आपको कहानी समझाता हूँ। लेट से कि आप टेंथ में बहुत अच्छा मार्क्स पाते हो, ट्वेल्थ में बहुत अच्छा मार्क्स पाते हो, ग्रेजुएशन में जाते हो, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर अच्छा करते हो, लेट से कि थर्ड ईयर भी अच्छा कर लेते हो, लेकिन फोर्थ ईयर में हो जाते हो फेल। तो जो माँ बाप ने आपको टेंथ में काफ़ी प्रेज किया होगा, ट्वेल्थ में किया होगा, ग्रेजुएशन में एंट्री लेने के बाद किया होगा, अच्छे खासे कॉलेज में आप गए होंगे, हर जगह प्रेज किया होगा, उन्होंने ही जब आपको गाली दी होगी तो यहाँ की जो प्रेजिंग थी, यहाँ का जो पॉजिटिव माहौल था, वो वहाँ पर नेगेटिव हो जाता है और कभी-कभी इतना नेगेटिव हो जाता है कि बच्चा गलत स्टेप ही उठा लेता है। और वही हुआ इनके साथ। ऐसा मैं सिर्फ एक मतलब आप इसको मेरी थियरी मान लीजिए, लेकिन कुछ ऐसा ही हुआ है। पिछले कुछ समय से इनके फंड्स अंडर परफॉर्म कर रहे थे, प्लस 2020 में भी जहाँ तक मुझे याद है 2019 या 20 की बात है कि इनके HDFC AMC छोड़ने की बात भी सामने आई थी। और फिर अब फाइनली वो समय है कि PRASHANT JAIN जी ने क्विट कर दिया है। कुछ लोग इसको एज अ रिटायरमेंट बोल रहे हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं कि अपना कुछ नया खड़ा करेंगे, जो भी हो, लेकिन इनके साथ क्या घटना हुई वो समझने वाली बात है और उससे हमको कुछ सीख भी, कुछ सबक भी लेना चाहिए। पहली बात, जब आप कुछ ज़िंदगी में कमाल कर रहे हो, झंडे गाड़ रहे हो, आग लगा रहे हो, तो ज़मीन से जुड़े रहना है, क्योंकि अगर आप ज़मीन से नहीं जुड़े रहे तो जो लोगों की तारीफ़ें हैं ना, वो आपको सातवें आसमान पे लेकर के जाएंगी। अंग्रेजी में कहावत है ऑन क्लाउड नाइन। वहाँ पर जब आप जाओगे तो दोस्त, जो लोग आपको आसमान पे पहुँचाए हैं ना, जब उनके साथ कुछ गलत होगा, जब आप उनके अच्छा करके नहीं दे पाओगे, वही लोग आपको गाली देंगे, वही लोग आपको गर्त में ले जाके डुबोएंगे, ठीक है। अब जब ऐसा होगा तो आपको बहुत बुरा फील होगा, क्योंकि जो ज़मीन पे रहता है उसको पता है। जैसे एक कहावत चलती है ना कि मुझे ना सम्मान की भूख है ना अपमान का डर है, तो ये वाला सिनारियो जब तक आपके पास नहीं आएगा, आपके पास कितना भी पैसा आ जाए, कितना भी ज्ञान आ जाए, आप मतलब बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन में रहोगे। आपको कोई भी आसमान पे चढ़ा सकता है, चने की झाड़ पे आपको कोई भी उठा करके पटक सकता है। तो यहाँ पर आपको सीखने के लिए एक ही बात है कि दोस्त, हवा में उड़ना बंद कर दो, सोबाजी करना बंद कर दो। ज़रूरी नहीं कि वो सोबा, सोबाजी फालतू की ही हो, ज़रूरी ये भी हो सकता है कि आप 2 लाख महीने कमाते हो और उसके बाद आपने बढ़िया वाली सोबाजी करी है, वो भी किसी काम की नहीं है। क्योंकि अगर आप 2 लाख कमा रहे हो ना, तो उसके लिए आपको बहुत मेहनत भी करनी पड़ती होगी, अपनी ज़िंदगी आपने उसके लिए खपाई है। और वहाँ पर क्या कहानी बनती है, मैंने देखा है ऐसे लोगों को, ये क्या करते हैं, ये बस दूसरों को जलाने के लिए, दूसरों को तकलीफ देने के लिए, और जो भी ऐसा करेगा जब उसके साथ कुछ बुरा होगा तो उनकी कहानी लगभग ऐसी ही बनेगी। मैं इन भाई साहब की रिस्पेक्ट करूँ ना करूँ, लेकिन ये बंदे ने जो करके दिखाया उससे हमको बहुत कुछ सीखने को मिला। हो सकता है कि इनके ऊपर कुछ टिप्पणियाँ जो मैंने की हैं आपको ना पसंद आए, या हो सकता है कोई HDFC AMC में पैसे लगा करके बैठा हो उसको ना पसंद आए, लेकिन दोस्त एज आ ह्यूमन बीइंग जो चीज़ मुझे समझ में आई कि जब आप बेहतरीन बेहतरीन कर रहे थे, आपकी सैलरी बढ़ रही थी, कंपनी आपको प्रेज कर रही थी, मीडिया आपको प्रेज कर रही थी, इन्वेस्टर्स आपको प्रेज कर रहे थे, तब तो आपने कंपनी नहीं छोड़ी। और जब आपके फंड्स अंडर परफॉर्म करने लगे, जब आपका स्टॉक अंडर परफॉर्म करने लगा, जब लोग आपके यहाँ से पैसे निकाल कर के बाहर जाने लगे, तो उस वक्त आपको छोड़ना पड़ रहा है। प्लस HDFC AMC ने 3 या 4 नए फंड मैनेजर्स को भी अच्छे अच्छे पोस्ट देने की बात कही है, इनके छोड़ने के बाद ही ऑफ कोर्स। और ये चीज़ अंदर ही अंदर चलती रहती है। कंपनी की पॉलिटिक्स अगर आप कहीं जॉब करते होगे वो तो आपको पता ही होगी। तो ओवरऑल मैं क्या आपसे कहने के लिए ये वीडियो बनाया, मैं ये कहने के लिए वीडियो बनाया कि पूरी ज़िंदगी आप बहुत अच्छा करोगे, पूरी ज़िंदगी आप किसी के पीछे लग जाओगे, पूरी ज़िंदगी आप किसी के पीछे टहलते रहोगे, लेकिन हो सकता है अंत बहुत बुरा हो। और दोस्त मैं फिर से वही बात कहूँगा कि हमारी ज़िंदगी अभिमन्यु जैसी है, अभिमन्यु जैसी ही है। हम चक्रव्यूह में फंस चुके हैं, ये दुनिया चक्रव्यूह है, हम इससे बाहर नहीं निकल पाएंगे, हमें, हमें मरना ही होगा इससे बाहर निकलने के लिए। बस ये है कि जब तक लड़ो, किसी से डरो मत, किसी से झुको मत, अपनी आज़ादी के लिए लड़ाई करते रहो, अपने आप को स्ट्रांग बनाते रहो। आज़ादी की लड़ाई ही सबसे बड़ी लड़ाई, लड़ाई है, चाहे वो फिजिकल लेवल पे हो, चाहे वो मेंटल लेवल पे हो, चाहे वो पैसे की हो, चाहे वो रिश्ते की हो। कोई अगर पैसे से आज़ाद होना चाहता है और आपके पास काबिलियत है, उसे आज़ाद करने की कोशिश करो। कोई रिश्ते से आज़ाद होना चाहता है, आज़ाद करो, क्योंकि आपको पता है सबसे बड़ा सुख आज़ादी में ही है। और ये बंदा अपने अच्छे दिनों में मिल रही वाहवाही से आज़ाद नहीं कर पाया खुद को, इसीलिए जब बुरे दिन आए तो वहाँ पर लुढ़क गया, वहाँ पर ये गलत डिसीजन ले गया। ऐसा मेरा मानना है। हो सकता है उनकी तरफ से ये डिसीजन बहुत ही पॉजिटिव हो। मैं सिर्फ अपनी बात कह रहा हूँ कि मेरे हिसाब से जो बंदा किसी कंपनी में अट्ठाईस उनतीस साल से काम कर रहा है, उसे बुढ़ापे में छोड़ने की अगर ज़रूरत पड़ रही है, और तब छोड़ने की ज़रूरत पड़ रही है जब पाँच छः सात साल से उनकी कंपनी के जो फंड्स हैं वो अच्छे परफॉर्म ना कर रहे हों, तो यहाँ पर आप खुद समझ सकते हो कि स्टोरी क्या रही होगी। बाकी मुझे उसमें कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट है नहीं। दूसरे एंगल से अगर मैं आपको समझाना चाहूँ तो विराट कोहली को आप सब जानते होंगे, पिछले दो तीन सालों से बंदा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, लेकिन सबको ये बात पता है कि सचिन तेंदुलकर जैसे महान खिलाड़ी, महानतम खिलाड़ी के रिकॉर्ड को के रिकॉर्ड को उसने मतलब नोक पर ला करके खड़ा कर दिया था। अगर वो बंदा किसी नचनिए से शादी करके फंस ना गया होता, ये मेरा पर्सनल मानना हो सकता है आपकी थिंकिंग अलग हो, आप में से कुछ लोगों को डांस पसंद हो तो हो सकता है मेरी बात से हाथ हो जाओ, नहीं भाई वो अपना लेवल ही भूल गया बंदा। नचनिए की वैल्यू उसके हिसाब से बहुत बड़ी हो सकती है, उसको जाने दो, लेकिन तुम क्या थे वो तुम्हें देखना था ना। तो वो कहाँ टक गया, कहाँ फंस गया वो नहीं पता, लेकिन वो इतना महान बन सकता था, सचिन जैसे महान खिलाड़ी का रिकॉर्ड बहुत ही आसानी से तोड़ सकता था वो, आसानी से मैं बोल रहा हूँ, अभी भी ऐसा नहीं वो नहीं तोड़ सकता, लेकिन बहुत आसानी से तोड़ा जा सकता था। और अभी वो चीज़ कठिन हो गई है, इवन काफ़ी कठिन हो गई है। और अब जब मीडिया उसके बारे में लिखती है तो कितने बुरी तरीके से मतलब चीज़ें, कप्तानी छीन ली गई, उसके बाद विराट कोहली परफॉर्म नहीं कर रहा है, ये वो, समझ रहे हैं ना। तो जब बुरा वक्त आता है ऐसे ही आता है। अब यहाँ पर अगर विराट कोहली कोई गलत डिसीजन ले लेगा तो ये वो बिल्कुल सेम कहानी होगी PRASHANT JAIN जैसी। बाकी मैं किसी के बारे में कुछ गलत नहीं बोलना चाहता हूँ, ना बोलना चाहता था। मैं सिर्फ आपको एक स्टोरी से कुछ बातें समझाना चाहता हूँ कि कभी-कभी बुरे फेज़ आते हैं और कभी-कभी वो जो बुरे फेज़ होते हैं वो इतने ज़्यादा बुरे हो जाते हैं, इतने ज़्यादा कड़वे हो जाते हैं, इतने ज़्यादा अजीब हो जाते हैं, जहाँ पर आपके पास हो सकता है पैसे का सपोर्ट ना हो, इमोशनल सपोर्ट ना हो, लोगों का सपोर्ट ना हो, ठीक है, हो सकता है कभी-कभी माता-पिता का भी सपोर्ट ना हो। वहाँ पर आपको टूटने से पहले एक बार सोचना है कि दोस्त मैं ही था जो अच्छे टाइम में अच्छी परफॉर्मेंस करके दिखाता था और मैं ही हूँ जो इस बुरे वक्त को भी झेल करके आगे बढ़ूंगा और अच्छा समय अपने लिए ला करके रहूँगा। थोड़ी सी बात रिजल्ट और चार्ट की कर लेते हैं, उसके बाद आपसे विदा लेंगे। देखिए रिजल्ट के बाद स्टॉक जो रिएक्शन दिखाना चाहता है वो नेगेटिव साइड का ही बन रहा है। अगर ये 1700 के आसपास आकर के सपोर्ट लेने की कोशिश करता है, मेरे पास जो स्टॉक्स हैं मैं वहाँ पर क्वांटिटी ऐड करने के भी बारे में सोचूंगा। अगर 1700 टूटता है तो आप ट्यून रहिएगा, मैं आपको लेवल्स बताऊंगा। जो इनका रिजल्ट आया है वो एज एक्सपेक्टेड ही है, कुछ यहाँ पर बदला नहीं है। बहुत खास उम्मीद थी नहीं यार। इन्वेस्टर्स जब देखिए ये शायद आईसीआईसीआई और एचडीएफसी में लड़ाई होती रहती है दूसरे और तीसरे के बीच में, अभी ये शायद तीसरे नंबर पे जा चुके हैं। कुल मिलाकर के बात वही है कि जब अच्छा दिन नहीं चलता है तो जब आपकी स्कीम्स परफॉर्म नहीं करेंगे, इन्वेस्टर्स आएंगे नहीं, तो प्रॉफिट भी आपको होगा नहीं, तो उस लूप से बाहर निकलना काफ़ी कठिन हो जाता है। Let's hope for the best कि PRASHANT JAIN जी की जगह जो नए फंड मैनेजर्स अपना कार्यभार संभाल रहे हैं वो अच्छे से काम करें और स्टॉक अच्छी परफॉर्मेंस करके दिखाए। बाकी हम आगे बात करते रहेंगे। अभी के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका आभार। नमस्कार।